मुननाबर फारुकी गर्फ्रेंड नाजीला ने किसे किया टार्गेट आईशा से जुड़ते दिखे तारु मुननाबर फारुकी इन दिनों अपनी लाव लाइफ और पॉसनल लाइफ को लेकर खूब चर्चा बटोर रहे हैं कई लोगों को ये पसंद आ रहा है तो कई लोग इसे लगाता ट्रोल भी कर रहे हैं वहीं जहां आईशा बिक बोहस के घर में काफी गुस्से में मुनावर की बैंड बजाने पहुंची थी तो वहीं अब उन दोनों के बीच काफी अच्छी अंदस्टार्णिंग हो गई है दोनों एक दूसरे की नज़्दीक आते हुए दिख रहे हैं इसे बीच नाजईला सिताशी का एक वीट वाइरल हो रहा है जिसे लोग आईशा खान से जोड कर देख रहे हैं मुनावर फारुकी ने शो में खुलकर सिताशी के लिए अपने प्यार का इजहार किया था जो उनके सबसे बड़ी गलती साबित हुआ इसके बाद आईशा खान ने मुनावर पर डबल डेट का आरोप लगाया इतना ही नहीं आईशा खान मुनावर फारुकी का सामना करने बेग बॉस 17 में भी आ गई इस मामले में नाजिला ने भी कॉमेंट करते हुए मुनावर से अपना सारा रिष्टा तोड लिया था लेकिन आप नाजिला का एक पोस्ट को वारल हो रहा है जिससे फैंस आईशा खान के लिए मान रहे हैं मनमर फारुकी और आईशा के अलामा घर वाले भी नाजिला की बात करते कई बार दिखे हैं इन सब के बीच नाजिला ने एक्स यानि ट्विटर पर कुछ ऐसा लिख दिया जो कुछ है मिंटों में वारल हो रहा है नाजिला का एक ट्विट आईशा खान के नाम सर जोड़ता हुआ दिखाई दे रहा है नाजिला ने लिखा कुछ महिलाएं जो सच में एक दूसरे का समर्थन करती है जब की कुछ महिलाएं केवल में जेंडर का अटेंशन पाने के लिए अन्य महिलाओं का समर्थन करती है हालंकि ट्विट में नाजीला नए किसी करणाम नहीं लिखा लेकिन अब हर कोई मान रहा है ट्विट्ट ट्विट आईशाक्था खान के लिए है क्या नाजीला यही निशाना आईशा खान की तरफ साथ रही है आपको क्या लगता है कमें सेक्शнь में जरूर बताएं चैनल को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें धन्यवाद